दिल्ली यूनिवर्सिटी में Political Science जब आप लोग पढ़ते हैं तो उसमें ये पेपर है जिसको आपको पढ़ना है, Comparative Government and Politics, है ना। ये पेपर सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी ही नहीं, हिंदुस्तान में या बाहर के मुल्कों में कहीं पर भी अगर आप Political Science करेंगे तो उसमें आपको ये पेपर पढ़ना ही पढ़ना होगा, ये कंपलसरी पेपर है। और एक और बात ये है कि कई बार मैंने पाया खुद अपने अनुभव से कि इस पेपर में बच्चों लोगों की दिलचस्पी बहुत ज़्यादा नहीं होती है। मतलब मैं सबकी बात नहीं करता हूँ, लेकिन बहुत सारे बच्चों की दिलचस्पी नहीं होती है। उनको लगता है Comparative Politics ये क्यों पढ़ें, ये कंपैरेटिव क्या होता है, ये कंपैरिजन क्या होता है, ये तुलनात्मक चीज़ें क्या होती हैं, ये एक दूसरे से कंपैरिजन का क्या मतलब होता है, कंट्रास्ट क्या होता है, नहीं पढ़ना मुझे, है ना। क्योंकि मैं पढ़ाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि बहुत सारे मैं नोट्स बना के आता हूँ आप लोगों को पढ़ाने के लिए, लेकिन कई बार ये लगता है कि क्या मैं बताऊं और क्या ना बताऊं, क्योंकि एक कंसेप्ट पढ़ाने के लिए आपको पांच कंसेप्ट जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आप चीज़ों को नहीं समझ सकते हैं, है ना। तो इसलिए क्योंकि ये जो टॉपिक है इसको काफ़ी जटिल बना दिया गया है, लेकिन ऐसा ये जटिल है नहीं। सबसे पहले ही बात आप याद रखिए इस सब्जेक्ट के बारे में, और एक सवाल तो एग्जाम में आपको आएगा ही आएगा, Comparative Politics किसे कहते हैं, Comparative Government किसे कहते हैं, Comparative Government और Comparative Politics में फ़र्क क्या है, Comparative Politics के स्कोप क्या है, उसके नेचर क्या है, उसके मेथड क्या है, Comparative Politics क्यों ज़रूरी है, ये यूनिट वन में है। सिंपल इसी सवाल को हम दस तरीके से पूछ सकते हैं आपसे, लेकिन सिंपल सवाल ये, कोई भी पूछ दे, क्या पढ़ रहे हो, Comparative Politics, ये क्या होता है, मैं क्यों पढ़ूं, मुझे नहीं पढ़ना है, क्या होता है Comparative Politics, पढ़ के मिलेगा क्या, इसकी अहमियत क्या है, मैं अपना क्यों दिमाग यहाँ पे खर्च करूं यहाँ पे। यही सवाल है जो आपको बहुत ही एकेडमिक अंदाज में पूछा जाता है। What is Comparative Politics, what is Comparative Politics, scope, nature, method. तो सबसे पहली बात ये याद रखिए कि कंपैरेटिव में वर्ड है कंपैरेटिव, जो कि कंपैरिजन से बना हुआ है, है ना। यानी कंपैरिजन को बोलते हैं हिंदी में, बहुत ही शुद्ध हिंदी में बोलते हैं तुलना करना, तुलनात्मक, है ना। अगर बहुत ही आसान जबान में अगर उसको हम कहें, तुलनात्मक भी अगर सुनने में आपको बहुत भारी लग रहा है कि तुलनात्मक क्या है भाई, ये तुलनात्मक क्या है, तो बेसिकली कंपैरिजन का एक मतलब है कि एक दूसरे से कंपेयर करना, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास एक बॉटल है, तो ये बॉटल और उस बॉटल में क्या सिमिलैरिटी है और क्या उसमें डिफरेंसेस हैं, आप कंपेयर करते हैं कि नहीं कंपेयर करते हैं? हम कभी जाते हैं मार्केट में तो वहाँ पे अगर मान लीजिए हमें कुछ लेना होता है, कुछ भी लेना होता है, एक नोटबुक लेना है, तो हम कहते हैं ना नोटबुक दिखाइए, थोड़ा और दिखाइए, थोड़ा और दिखाइए, कुछ और दिखाइए, कुछ और अच्छा नोटबुक दिखाइए। तो हम क्या करते हैं, नोटबुक का प्राइस, नोटबुक के पेजेस, नोटबुक के पेजेस के क्वालिटी, वो कितना खूबसूरत है, कितना ब्यूटीफुल है, सारे चीज़ों को हम कंपेयर करके फाइनली एक डिसीजन लेते हैं। कई बार आप लोग किसी मार्केट में जाते हैं और किसी ने कहा कि ये देखो तो ये कैसा है ये नोटबुक, तो आप कहते हैं अभी दो चार दुकान और देखने दो मुझे, है ना, अभी डिसाइड नहीं कर पाए हैं, है ना। तो ये भी एक तरह से एक कंपैरिजन ही है। आप जब आप कई दुकानों को जाती हैं और देखती हैं तो कई दुकानों को देखने और जानने के बाद क्या होता है कि आप एक बेहतर हालत में पहुंचती हैं डिसीजन लेने के लिए। तो इंसान जो है अपनी जिंदगी में कंपैरिजन हर वक्त कर रहा है, है कि नहीं है? हर वक्त कंपैरिजन कर रहा है। और यहां हम क्या कर रहे हैं, पॉलिटिक्स का कंपैरिजन कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो जब हम मार्केट में जा रहे हैं, अपने घर में जा रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, तो वहां जब कंपैरिजन करते हैं तो वहां लगता है it's very natural, है ना, ये तो बहुत ईजी है। लेकिन जब यहाँ आते हैं क्लासरूम में कंपैरिजन करने के लिए, तो आपको लगता है कि नहीं, ये मुझे नहीं पढ़ना है, ये अच्छा था मैं डायरी का ही कंपैरिजन कर रही थी, है ना, या फिर मैं मोबाइल फ़ोन खरीदते वक्त ही कंपैरिजन कर सकती हूँ, या कपड़े लेते कंपैरिजन कर सकती हूँ। ये पॉलिटिक्स का कंपैरिजन मेरे से नहीं होगा। लेकिन नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि आप लोगों ने गलती से बीए Political Science में एडमिशन ले लिया है ना, और मैं भी गलती से इस टीचिंग लाइन में आ गया हूँ, है ना। तो आपको मैं परेशान करूंगा और आपको कोई और परेशान करेगा और हम एक दूसरे को परेशान करते रहेंगे। तो इसलिए कंपैरेटिव पॉलिटिक्स है, तीन चार महीने हमको पढ़ना ही पड़ेगा। तो सबसे पहली चीज आप लोग याद रखना, एग्जाम में कभी लिखने जाना या एग्जाम में कभी कुछ लिखना, कभी ये मत समझना कि तुम्हें कुछ आता नहीं है या आपको कुछ आता नहीं। अरे बड़े-बड़े विद्वान लोग ही सब कुछ जानते हैं, बड़े-बड़े टीचर लोग ही सब कुछ जानते हैं, ऐसा कभी मत सोचना। कंपैरिजन आप तो हर वक्त लाइफ में करते हैं, ये कौन, तो इसमें इस कंपैरेटिव पॉलिटिक्स इतना घबराने की क्या बात है ना। तो जब एग्जाम में आप जाओ लिखने के लिए, तो जो आप समझते हो उसको बिल्कुल बगैर डरे हुए लिखना चाहिए, है ना। ये नहीं होना चाहिए अरे जब तक मैं किसी गाइड बुक से पढ़ूंगी नहीं तब तक कैसे मैं लिख पाऊंगी, नहीं। तो यहां पे हमें पढ़ना है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स। तो हम क्या कर रहे हैं कि कंपैरेटिव पॉलिटिक्स हम अपने लाइफ में कंपैरिजन जो है हमेशा करते हैं कि नहीं करते हैं? बोलिए बोलिए,
करते हैं।
आप करते हैं कि नहीं कंपैरिजन? बोलिए।
Yes.
तो यहाँ पे क्या है कि कंपैरिजन अब हमें करना है पॉलिटिक्स में, ठीक है। अब जब आप पॉलिटिक्स में आप हैं फोर्थ सेमेस्टर में, कौन से सेमेस्टर में? फोर्थ, यानी first semester, second semester, third semester, यानी आपने ऑलरेडी चार पांच पेपर Political Science के आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। चार पांच Political Science के पेपर में आपने पढ़ा होगा पॉलिटिकल थियरी, आपने पढ़ा होगा Indian government and politics, international relations already आप पढ़ चुके हैं। पढ़ चुके हैं कि नहीं पढ़ चुके हैं? तो आप बिल्कुल Political Science में बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आपको कुछ नहीं आ रहा, आपको बहुत कुछ आ रहा है। अब Political Science में आपको पता है क्या-क्या चीज़ों की पढ़ाई होती है। Political Science में पढ़ाई होती है, स्टेट की पढ़ाई होती है, Political Science में आपको गवर्नमेंट की पढ़ाई होती है, Political Science में आपको जुडिशियरी की पढ़ाई होती है, Political Science में आपको पॉलिटिकल पार्टीज की पढ़ाई होती है, Political Science में आपको इंटरेस्ट ग्रुप की पढ़ाई होती है, Political Science में आपको डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ाई होती है, Political Science में आपको ऑथोरिटेरियन रिजीम के बारे में पढ़ाई जाती है, Political Science में आपको क्लासेस के बारे में पढ़ाई जाती है, Political Science में आपको ग्लोबलाइजेशन पढ़ाया जाता है, Political Science में आपको पॉलिटिकल इकोनॉमी पढ़ाई जाती है। तो comparative politics जब यहाँ पढ़ने आ रहे हैं तो ये मत आप समझो कि जो कुछ मैंने पीछे पढ़ा था उससे इसको कुछ लेना देना ही नहीं है। नहीं, बिल्कुल लेना देना है। जो कुछ भी आप पहले पढ़े हुए हो वही चीज यहां भी रिपीट होगी, मगर यहां पे देखने का अंदाज कुछ और होगा, है ना, देखने का अंदाज कुछ और होगा। जैसे एक ही चीज से कई अलग-अलग चीज हम बनाते हैं कि नहीं बनाते हैं, क्योंकि हमारी पद्धति अलग-अलग होती है। मिसाल के तौर पे अगर हमारे पास आलू है, उसी आलू का इस्तेमाल जो है हम एक वक्त सब्जी बनाने के लिए करते हैं और एक वक्त पकौड़ा बनाने के लिए करते हैं और एक वक्त हम बिस्किट बनाने के लिए भी कर सकते हैं, है कि नहीं है? तो क्या हुआ, बिस्किट बनाने का मेथड अलग हुआ, पकौड़ा बनाने का मेथड अलग हुआ और सब्जी बनाने का मेथड अलग हुआ। तो हमेशा ये बात याद रखिए, political parties, democracy, government, आ, elections, ये सारी चीजें यहां भी आएंगी। कोई नई सब्जेक्ट नहीं आ रहा है यहां पे पढ़ने के लिए, लेकिन हम इसको एक अलग अंदाज से पढ़ेंगे, एक अलग चश्मे से हम इसको देखेंगे, है ना। जब आप, आप, आप जब किसी चश्मे की दुकान में जाते हैं और आप अपने, अपनी आईज को चेक करते हैं तो अलग-अलग तरह का चश्मा लगाता है। इससे दिख रहा है, आप कहते हैं नहीं, इससे दिख रहा है, नहीं, इससे दिख रहा है, हाँ इससे दिख रहा है। तो उसी तरह comparative politics में हम जो भी पढ़ेंगे, political parties, democracy, uh, state, government, elections, ये सब वही चीज होगा जो आपने गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स पेपर में पढ़ा है या जो आपने पॉलिटिकल थियरी में पढ़ा है। लेकिन यहाँ पे हमारा जो मेथड होगा वो होगा कंपैरिजन का मेथड। क्यों कंपैरिजन का मेथड होता है? क्योंकि अगर किसी भी व्यवस्था को अगर आपने अलग अलग व्यवस्था से उसका कंपैरिजन नहीं किया, कंट्रास्ट नहीं किया, तो क्या होगा, आपकी समझदारी जो होगी काफी गहरी नहीं हो पाएगी। मिसाल के तौर पे अगर मान लीजिए कि आप कोई शहर घूमने जा रही हैं, ठीक है, तो आप दिल्ली घूमने आई, तो अगर आप सिर्फ दिल्ली घूमी हुई हैं और दिल्ली नहीं, दिल्ली ही आप देखी हुई हैं, तो आपको दिल्ली की सारी चीज़ या तो अच्छी लगेगी, नहीं तो सारी चीज़ें खराब लगेगी, लेकिन सारी चीज़ें नॉर्मल लगेगी। लेकिन अगर आप दिल्ली भी गई हैं, लंदन भी गई हैं, न्यूयॉर्क भी गई हैं, है ना, आप मान लीजिए दुबई भी गई हैं, तो आप जब दिल्ली को आप कंपेयर कर सकती हैं ना कि दिल्ली में क्या सुविधाएं हैं, लंदन में क्या सुविधाएं हैं, न्यूयॉर्क में क्या सुविधाएं हैं, और आपको आ, सिडनी में क्या सुविधाएं हैं, जमशेदपुर कैसा शहर है, बैंगलोर कैसा शहर है। तो कंपैरिजन का मतलब होता है कि हम डिफरेंट डिफरेंट केसेस को हम कंपैरिजन करते हैं उसके साथ, हम उसको एक दूसरे के साथ हम उसमें सिमिलैरिटी और उसके डिफरेंसेस को देखने की कोशिश करते हैं। अब सवाल ये है, क्या कंपैरिजन होना चाहिए? ये भी कुछ लोगों का सवाल है कि कंपैरिजन नहीं होना चाहिए। क्यों कंपेयर करें? क्योंकि हर आदमी अपने आप में ही यूनिक है। तो फिलोसोफर के बीच में इस बात की भी बहुत लड़ाई है। कुछ लोग कहते हैं कंपैरिजन होना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं नहीं होना चाहिए। जो कहते हैं कंपैरिजन होना चाहिए उनकी क्या दलील है? कंपैरिजन इसलिए होना चाहिए कि अगर आप सिर्फ एक ही केस को देखोगे तो आपकी समझदारी गहरी नहीं होगी, आपको डिफरेंट डिफरेंट केसेस को देखना पड़ेगा, तब आपके जो समझदारी होगी वो काफी अच्छी होगी। फिर दूसरा कह रहा है नहीं, तुम दो चीजों को कैसे तोल सकते हो? दो चीजें अपने आप में यूनिक हैं, है ना। बॉम्बे शहर एक अलग है, दिल्ली शहर एक अलग है, लंदन शहर एक अलग है, तुम कैसे कंपेयर कर सकते हो? तो ये भी फिलोसॉफिकली बहुत बड़ा एक सवाल है, क्या हम कंपेयर करें या कंपेयर ना करें? कुछ लोगों को लगता है कि कंपैरेटिव मेथड बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कुछ लोगों को लगता है कि नहीं, कंपैरेटिव मेथड इंपॉर्टेंट नहीं है, हिस्टोरिकल मेथड इंपॉर्टेंट है। क्योंकि हिस्टोरिकल मेथड इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमको किसी भी चीज़ को उसके कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए। किसी भी चीज़ों को अगर आप उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट करके देखेंगे तो आप नहीं समझ पाएंगे। मिसाल के तौर पे दिल्ली है, दिल्ली में क्या होता है कि आपको अगर कुछ खरीदना है मान लीजिए, तो आप बाजार में जाते हैं, पैसे दे के खरीद लेती हैं, ठीक है। एक दिन क्या हुआ कि आपको नोटबुक जो है, नोटबुक एक मैंने आपको क्लास में कहा कि मुझे एक नोटबुक नया लाके आप असाइनमेंट बना के दीजिए, तो आपके पास नोटबुक नहीं था। तो जब आपके पास नोटबुक नहीं था तो आपने अपने फ्रेंड को कहा कि यार तुम एक नोटबुक मेरे लिए चांदनी चौक से खरीद के लेके आ जाना, ठीक है। तो ये गई नोटबुक चांदनी चौक से खरीदने गई, आपने उनको पैसे दे दिए कि सौ रुपये का नोटबुक था तुम रख लो, ठीक है। तो हमारे यहाँ क्या है कि अगर हमने किसी से कुछ लिया तो उसके बदले हमने उसको पैसे दे दिए। लेकिन अगर आप आदिवासी समाज में जाएंगे तो आदिवासी समाज में अगर आप जाएँगे तो वहाँ देखेंगे कि अगर किसी के पास बैगन किसी के खेत से निकल रहा है या किसी के खेत से मान लीजिए आपको कद्दू निकल रहा है या गोभी निकल रहा है, तो वो क्या करते हैं, उसको बेचते नहीं हैं, अपने आप में बांट देते हैं, अपने पड़ोसियों में उसको बांट देते हैं, क्योंकि उनके लिए हर चीज पैसा नहीं है, है ना। हम शहर में रहने वाले लोग, हम पैसे से चीजों को समझते हैं, लेकिन वहाँ पे पैसा उतना अहम नहीं है, है ना। तो आप देखिए क्या दिल्ली के लोगों का कंपैरिजन किसी आदिवासी इलाके में रहने वाले आदिवासियों से होना चाहिए, जो हिस्टोरिकल मेथड्स वाले जो होंगे वो कहेंगे नहीं करना चाहिए, क्योंकि आदिवासी अपने आप में एक अलग हैं, है ना, और दिल्ली वाले एक अलग हैं। आप दो चीजों को कंपेयर नहीं कर सकते हो, आलू को और एप्पल को आप कंपेयर नहीं कर सकते हो, दोनों अलग-अलग चीजें हैं। तो ये भी फिलोसफी में बहुत बड़ा सवाल है, कंपैरिजन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। कुछ लोगों का कहना है होना चाहिए और कुछ लोगों का कहना है नहीं होना चाहिए। अब आप बताइए, क्या कंपैरिजन का मेथड सही है कि गलत है? बोलिए।
सर मेरे तो लगता है सही है क्योंकि और बेहतर पाने के लिए कंपैरिजन करना ज़रूरी है।
और बेहतर पाने के लिए कंपैरिजन होना चाहिए। और कोई बोलिए, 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 आप लोग बोलिए।
बट सर इसमें फिर गलत भी है अगर हम आदिवासी और दिल्ली के लोगों को में करेंगे तो ये गलत भी है क्योंकि आदिवासी लोगों के वो खर्चे नहीं है ना जो दिल्ली के लोगों के खर्चे रहन सहन का खर्चा अलग होता है खाने पीने का खर्चा अलग होता है।
बिल्कुल।
अब यहाँ के लोग खुद थोड़ी ना वो वो कर रहे उगा रहे हैं जो फ्री में मिल जाएगा यहाँ के लोगों को खरीदना भी तो पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। और कोई, और कोई बोलिए, सब लोग बोलिए भैया, आप भी बोलिए कुछ। क्या लग रहा है आपको, कंपैरिजन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
होना चाहिए।
क्यों होना चाहिए?
लोगों को कुछ पता चलेगा। आदिवासी जैसे कि हम पैसों पे नहीं मर रहे।
बोलिए, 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 डरने की बात नहीं है। हाँ बोलिए, क्या बोल रही हैं आप, बताइए। कंपैरिजन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? कुछ लोग कह रहे हैं होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं होना चाहिए। क्यों होना चाहिए?
क्योंकि आदिवासी जो थे वो बिना लाइट वगैरह के रहते थे, बिना सुविधाएँ के, और अब तो सबको सारी चीज़ें चाहिए, लाइट्स भी चाहिए, ठीक है, पानी भी चाहिए, बिजली भी चाहिए, सब चाहिए।
हाँ। अच्छा,
आदिवासी बिना बिजली और पानी के रहते थे, तो ये कंपैरिजन
बिल्कुल।
तो तुम तो फिर नहीं कह रही हो ना कि नहीं होना चाहिए तुम तो उस उसमें कह रही हो कि
तो नॉर्मल है ही।
देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि दो अलग-अलग अप्रोच है। कुछ लोगों का मानना है कि कंपैरिजन होना चाहिए, है ना, क्योंकि कंपैरिजन जब हम करते हैं तो हमारी समझदारी किसी एक व्यक्ति, एक चीज के बारे में ज्यादा अच्छी हो जाती है ना। अगर आप डेमोक्रेसी भारत में हैं, लेकिन आपने डेमोक्रेसी भारत का भी एग्जाम्पल लिया, इंग्लैंड का भी लिया, अमेरिका का भी लिया, फ्रांस का भी लिया, तो आपको डेमोक्रेसी भारत में डेमोक्रेसी कितनी अच्छी या भारत की डेमोक्रेसी में क्या कमियाँ, इसके बारे में आपको और ज्यादा गहरी जानकारी मिलेगी। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि नहीं, हर देश की डेमोक्रेसी जो है वो अपने आप में उसका एक अलग है, उसका अलग कॉन्टेक्स्ट है, आप उसको कंपैरिजन नहीं कर सकते हो। तो ये सवाल है। लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारा पेपर है कंपैरेटिव मेथड, तो हम इस पेपर में कंपैरिजन के मेथड को ही इस्तेमाल करेंगे। हमने आपको हिस्टोरिकल मेथड और कॉन्टेक्चुअल मेथड का जिक्र इसलिए किया ताकि आपको ये बात पूरी तरह से एकदम ज्ञान में रहे कि भैया कुछ हमारे मेथड के विरोध में भी कुछ लोग बातें बोल रहे हैं, है ना। हमें ये नहीं लगना चाहिए कि सिर्फ कंपैरेटिव मेथड के अलावा दुनिया में कुछ है ही नहीं है। बहुत सारे लोग हैं जो कंपैरेटिव मेथड को क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं, ठीक है ना। यहां तक बात क्लियर है। अब एक सवाल आ जाएगा कि कंपैरेटिव मेथड क्यों जरूरी है, क्या Political Science में कंपैरेटिव मेथड होना चाहिए? तो आप इसके ऊपर आंसर लिख लेंगे कि नहीं लिख लेंगे? लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? बोलिए, सच सच बोलिए, लिख लेंगे। अपने मन से लिखना चाहिए। मैं आपको बता रहा हूं, मैं एग्जाम का पेपर चेक करता हूं, मैं खुद बताता हूं, आप लोग अपने मन से लिखे, कभी डरना नहीं चाहिए, है ना। अपने मन से लिखिए, डरना नहीं चाहिए, अपनी दिल की बात। और जब आप लिखिए एग्जाम में तो ना उसमें फिजूल की बातें बहुत ज्यादा लिखिए और ना आप बिल्कुल डर डर के लिखे, नहीं, एक, एक संतुलन होना चाहिए। नमक डालते हैं सब्जी में, ना वो ज्यादा होना चाहिए ना कम होना चाहिए, बिल्कुल जितना चाहिए उतना डालना चाहिए। उसी तरह से जब आंसर आप लिखने बैठे एग्जाम में या कहीं अपनी बातों को बोलें, जो आपने पढ़ा है उसको भी आप उसको इंक्लूड कीजिए, जो आपने उसके बारे में सोचा है उसको भी इंक्लूड कीजिए, और जो आपकी राय है उसको भी इंक्लूड कीजिए, है ना। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप दूसरों को पढ़ना बंद कर दीजिए, नहीं। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि सिर्फ अपनी ही बातें लिखो, नहीं, दूसरों की भी पढ़ो, उस पर अपनी राय भी दो और कुछ नई बातें भी करो। उसके बीच में एक क्या होना चाहिए, एक बहुत ही बेहतर संतुलन होना चाहिए। अब इससे जुड़ा हुआ सवाल यह है, दूसरा सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं कि ये कंपैरेटिव मेथड Political Science में कब से शुरू हुआ है? कब से शुरू हुआ है कंपैरेटिव मेथड? कब से शुरू हुआ है? क्या आप बता सकते हैं कंपैरेटिव मेथड Political Science में कब से शुरू हुआ है? कंपैरेटिव मेथड्स Political Science में कब से शुरू हुआ है?
जब से कंपैरिजन
लोगों का मानना है कि कंपैरेटिव मेथड जो है इसकी शुरुआत जो है ये सबसे पहले एरिस्टोटल यानी अरस्तु ने की थी, है ना। एरिस्टोटल ने सबसे पहले कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का इस्तेमाल किया था। और ग्रीस के थे वो, है ना, एक ग्रीक फिलोसोफर थे। यहां से आपको कई घंटे हवाई जहाज से चलेंगे तो जाके आपको यूरोप जो है उसी तरफ में जो मेडिटेरियन सी है वहीं पे ग्रीस है, है ना, इटली, ग्रीस, तो वहां पे ग्रीस के आ, ग्रीक फिलोसोफर थे। तो उन्होंने क्या किया था कि सबसे पहले एरिस्टोटल ने क्या किया कि बहुत सारे देशों के कॉन्स्टिट्यूशन को लाया, है ना, और उनके कॉन्स्टिट्यूशन का अध्ययन किया उस जमाने के, आज के नहीं, उस जमाने के कॉन्स्टिट्यूशन का अध्ययन किया। और कॉन्स्टिट्यूशन के अध्ययन करने के बाद उन्होंने क्या किया कि उन्होंने बताया कि कुछ तरह के जो सरकार होती हैं, कुछ तरह के गवर्नमेंट होते हैं, वो अच्छे गवर्नमेंट होते हैं, और कुछ तरह के गवर्नमेंट जो होते हैं वो परवर्टेड यानी वो विकृत रूप हो जाते हैं गवर्नमेंट के, है ना। यानी एरिस्टोटल ने गवर्नमेंट के मॉडल्स का एक लिस्ट बनाया और बताया कि कुछ गवर्नमेंट जो हैं वो आइडियल गवर्नमेंट्स हैं और कुछ गवर्नमेंट जो हैं वो परवर्टेड है, यानी कुछ जो है वो उसको हम सही मान सकते हैं और कुछ को हम गलत मान सकते हैं। तो एरिस्टोटल ने सबसे पहले 350 बीसीई, मतलब आज से कितने साल हो गए, तकरीबन 2400 साल पहले उन्होंने क्या किया था, क्लासिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट किया था, है ना, क्लासिफिकेशन ऑफ गवर्नमेंट किया था, यानी सरकारों का वर्गीकरण किया था। क्या किया था उन्होंने? तो सरकारों का वर्गीकरण किया था। तो उन्होंने कहा था कि देखिए जब एक रूलर रूल करे, है ना, जब एक रूलर रूल करता है, है ना, तो वो मोनार्की का रूप लेता है। जब एक रूलर रूल करता है तो उसका वो, उस, उस, उस रूल को क्या कहते हैं, मोनार्की। आज जब मोनार्की का पतन हो जाता है, मोनार्की गलत रास्ते में भटक जाता है, तो वो बन जाता है टिरनी। टिरनी का मतलब होता है तानाशाही टाइप का, मतलब एक ही व्यक्ति सब कुछ, सब लोगों के ऊपर अपनी, अपनी ही आप अपनी चला रहा है।
चला रहा है।
तो उन्होंने कहा कि जब एक व्यक्ति का राज होगा तो उसको हम कहेंगे मोनार्की। आज जो मोनार्की का पतन जो हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, टिरनी, है ना।
सर मोनार्की का पतन का मतलब तो ये होना चाहिए कि मोनार्की हट गई तो फिर उसका मतलब न- अ, मतलब तानाशाही कैसे हो जाएगा अगर
नहीं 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 नहीं, मोनार्की हट नहीं गई। उनके कहने का मतलब है कि अगर राजा जो है निरंकुश हो जाए, अगर राजा निरंकुश हो जाए तो वो तानाशाह हो जाता है।
हाँ।
वो मतलब एक ही राजा वहाँ भी है, मोनार्की में भी है, लेकिन वो ढंग से काम कर रहा है तो मोनार्की है। और वही राजा जब तानाशाह हो जाएगा तो क्या हो जाएगा,
तानाशाही।
तो, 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 तो वो, वो उसकी जब व्यवस्था होगी उसी का नाम हो गया टीरनी, है ना। जब कुछ लोग राज करेंगे, है ना, जब कुछ लोग राज करेंगे तो वो होगा एरिस्टोक्रेसी। और जब एरि-, एरिस्टोक्रेसी का परवर्जन हो जाएगा तो वो हो जाएगा ओलिगार्की। और जो बहुत लोग राज करेंगे तो होगा डेमोक्रेसी। और जब डेमोक्रेसी का पर-, पतन हो जाएगा, उसका विकृत रूप हो जाएगा, तो हो जाएगा मॉब रूल। मॉब रूल, है ना, भीड़ तंत्र, है ना, भीड़ तंत्र। तो एरिस्टोटल ने क्या किया था, ये मैं एरिस्टोटल की बातें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि एरिस्टोटल जो आज से 2400 साल पहले ग्रीक के बहुत बड़े फिलोसोफर ने क्या किया कि उन्होंने पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को एक जगह इकट्ठा किया उस जमाने के, और उन्होंने उसको क्लासिफाई किया। एक व्यक्ति का रूल होगा मोनार्की, और जो मोनार्की का परवर्जन यानी उसका विकृत रूप हो जाएगा तो टिरनी। जब कुछ लोगों का रूल होगा तो वो हो जाएगा आपको एरिस्टोक्रेसी, और जब उसका विकृत रूप होगा तो वो हो जाएगा आपको ओलिगार्की, और जो बहुत लोगों का रूल होगा तो डेमोक्रेसी। और जब डेमोक्रेसी का पतन हो जाएगा, उसका रूप, रूप बिगड़, बिगड़ जाएगा तो होगा मॉब रूल, है ना। डेमोक्रेसी का मतलब मॉब रूल नहीं हुआ। मॉब रूल समझ रहे हैं क्या हुआ?
सर एनार्की फिर कौन एनार्की कौन सा होता है?
एनार्की होता है जहाँ पे राज्य नहीं है वहाँ पे, बिल्कुल हाँ। एनार्की का मतलब कि जहाँ पे राज्य नहीं है वहाँ पे, अराजकता, अराजकता
तो सर मॉबरू भी एनार्की बोल सकते हैं मॉबरू को?
नहीं, एक तरह से कह सकते हैं, लेकिन एनार्की और मॉब रूल में एक फर्क ये है। देखिए जैसे ये है डेमोक्रेसी, तो डेमोक्रेसी का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे हमने पूछा कि हम क्लास एक बजे लें या दो बजे लें, तो अगर ज़्यादातर बच्चों ने कहा कि नहीं सर आप क्लास दो बजे ले लीजिए, तो हमने दो बजे कर लिया, तो ये हो गया डेमोक्रेसी। लेकिन अगर इस क्लास के अंदर में सौ लोग हैं जिसमें से 95 लोग सिगरेट नहीं पीते हैं और पांच, सॉरी 95 लोग सिगरेट पीते हैं, ठीक है, और पांच लोग सिगरेट नहीं पीते हैं, ठीक है, तो अगर पूछा जाए कि क्या इस क्लास में सिगरेट पीना चाहिए कि नहीं, तो 95 लोग कहेंगे हाँ हाँ पीना चाहिए, पीना चाहिए, लेकिन पांच लोग कहेंगे कि नहीं सिगरेट मत पीजिए, मुझे खांसी होती है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो आपने कहा कि तुम तो पांच ही हो ना, तुम्हारी क्या मतलब, तुम्हारी क्या औकात, हम पंचानवे की बात चलेगी। ये हो गया मॉब रूल। तो डेमोक्रेसी का मतलब मॉब रूल नहीं होता है, याद रखिए। डेमोक्रेसी का मतलब ये नहीं हो कि हमारी संख्या बहुत ज्यादा होगी तो जिसकी संख्या कम है उसको दबा दो, ऐसा नहीं है। डेमोक्रेसी का मतलब हुआ, सही में डेमोक्रेसी वही है जहां पे कमजोर से कमजोर व्यक्ति के सही हितों की रक्षा की जाए।
मतलब सही को सही और गलत को गलत।
बिल्कुल बिल्कुल, सही को सही और गलत को गलत। अगर मान लीजिए कि अगर एक, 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 एक मेरे पास मोटरसाइकिल है और मोटरसाइकिल पे सिर्फ एक ही व्यक्ति बैठ सकते हैं, लेकिन जो व्यक्ति जो सबसे ज्यादा थका हुआ है, बीमार है, उसको मैं बैठाऊंगा। अगर मेरा भाई भी है और अगर बिल्कुल तंदुरुस्त है, वो घूम सकता है या पैदल मेट्रो तक जा सकता है, तो मैं उसको नहीं बैठाऊंगा। लेकिन अगर किसी को सर में चक्कर आ रहे हैं, किसी की तबीयत खराब है, तो मैं उसको बैठाऊंगा। तो डेमोक्रेसी का मतलब कभी भी मॉब रूल नहीं हुआ है ना, कि हम बहुसंख्यक हैं, जो अल्पसंख्यक होगा उसके अधिकारों का हम हनन कर देंगे, अरे क्या है वो तो दस ही है मेरे मोहल्ले में, हम तो नब्बे हैं, हम जो चाहेंगे वही करेंगे। इस तरह की बात डेमोक्रेसी की नहीं है, ये भीड़ तंत्र है, है ना, ये लाठी का जोर वाली बात हो गई, है ना। तो एरिस्टोटल ने सबसे पहले संविधान जो है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका वर्गीकरण किया था, ठीक है। फिर उसके बाद से क्या हुआ, बाद में मॉडर्न टाइम में जो comparativepolitics जो हुए, कंपैरेटिव, comparativepolitics ने जो अपना रूप लिया, उसका, उसको हम कहते हैं Comparative Government। क्या कहते हैं उसको? गवर्नमेंट। हमेशा याद रखिएगा, पेपर का नाम है Comparative Government और comparativepolitics। कई बार हम इस कंफ्यूजन में पड़ जाते हैं, Comparative Government बोले या comparativepolitics बोले, है ना, कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है, Comparative Government या comparativepolitics। कभी क्या होता है, हम कभी Comparative Government को comparativepolitics बोलते हैं, comparativepolitics को Comparative Government बोलते हैं। तो इसलिए इस फर्क को समझ लीजिए, Comparative Government और comparativepolitics में क्या फर्क है। सुनिए, Second world sorry first world war तक, पहले वर्ल्ड वार तक, प्रथम विश्व युद्ध तक, यानी 1914 तक, जो अप्रोच Political Science में कंपैरिजन के लिए इस्तेमाल किया जाता था, उस अप्रोच का नाम था Comparative Government, यानी तुलनात्मक शासन। तुलनात्मक शासन जो पद्धति है ये सेकेंड वर्ल्ड वार के आसपास तक उसका डोमिनेंस था। अब सेकेंड वर्ल्ड वार के आसपास का मतलब ये नहीं हुआ कि 1915 में जाकर वो खत्म हो गया, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ। मतलब
ज्यादा प्रभावित थे।
नहीं नहीं, 1914 तक उसका बोलबाला था, बाद के सालों में Comparative Politics मेथड आया। यही मैं कहना चाहता हूँ। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि 1914 तक इसका बोलबाला था, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि 1915 में मर गया, मतलब इसका प्रभाव धीरे-धीरे कम होना शुरू हो गया, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। ये इसका जो हाई टाइम जो होता है वो 1914 है। जैसे मान लीजिए किसी इंसान को हम कहते हैं कि कोई यंग आदमी कितने साल का होता है, 25 साल का होता है मान लीजिए, तो ऐसा नहीं होता कि 26 में वो बिल्कुल बूढ़ा हो गया, नहीं, या 28 में बूढ़ा हो गया, लेकिन अब 25 के बाद से या 30 के बाद से उसका स्लोली डिक्लाइन शुरू हो जाएगा। तो आपको मैं बता रहा हूँ कि Comparative Government का जो मेथड था वो 1914 तक इसी का बोलबाला था, और फिर इसका धीरे-धीरे डिक्लाइन होने लगा, और जो नया मेथड आया उसका नाम है Comparative Politics. इसीलिए इस पेपर का नाम पड़ा है Comparative Government और Comparative Politics, ताकि आप दोनों फेजेस को पढ़ लें या दोनों फेजेस के फर्क को समझ लें। ठीक है, दोनों फेजेस को पढ़ लें और दोनों फेजेस के फर्क को समझ लें, इसीलिए इसका नाम है। तो जब आप Comparative Government कर रहे हैं तो आपका कुछ और मतलब होना चाहिए, और जब आप Comparative Politics कर रहे हैं तो उसका कुछ और मतलब, ये बात क्लियर होनी चाहिए। तो Comparative Government जो है वो ट्रेडिशनल अप्रोच है। क्या है वो? हाँ, वो पारंपरिक है ना, वो अप्रोच है। Comparative Government जो है कौन सा अप्रोच है? ट्रेडिशनल अप्रोच है। और Comparative Politics जो है वो कौन सा अप्रोच है? हाँ, मॉडर्न अप्रोच है, न्यू अप्रोच है। ठीक है, तो Comparative Government यानी कंपैरेटिव, तुलनात्मक सरकार, ये पुरानी और परंपरावादी पद्धति है, और जो नई पद्धति जो Comparative Politics की थी वो द्वितीय विश्व युद्ध यानी सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद ये नया फेज आया कंपैरिजन के लिए, है ना। तो हम जब दोनों फेजेस को समझेंगे तो आपका एक Comparative Government and Politics आप समझ जाएँगे। तो ये एक बात याद रखिए, जो Comparative Government जो था ये ट्रेडिशनल अप्रोच है, और यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? Concern exclusively with politics within state. इसका मतलब ये हुआ कि जो पुराना, जो परंपरावादी जो अप्रोच था, जो आपको ट्रेडिशनल अप्रोच था, उसमें जो विद्वान गण थे, उसमें जो राजनीति शास्त्र के जो माहिर थे, वो लोग अपनी अपनी, अपना अध्ययन जो है राज्य और उसकी संस्थाओं का ही करते थे। किसका अध्ययन करते थे? राज्य और उसकी संस्थाओं का करते थे। और उनका ज्यादातर फोकस जो होता था वो राज्य, उनकी संस्थाएँ, उनके लीगल जो स्ट्रक्चर, उनके कॉन्स्टिट्यूशन पे होता था। उनका फोकस था राज्य, उनकी संस्थाएँ, उनके कानून, उनके संविधान, उनके रूल्स, वही कानून हो गया, कानून, संविधान, राज्य की संस्थाएँ और राज्य, इस पे वो ज्यादा उनका अध्ययन करते थे। और इनका जो अप्रोच होता था वो नॉर्मेटिव होता था। नॉर्मेटिव अप्रोच अंग्रेजी में कहते हैं, नॉर्मेटिव अप्रोच आप लोग देखिए हिंदी में नॉर्मेटिव को क्या कहते हैं। नॉर्मेटिव का मतलब होता है जहाँ पे आप इस बात की ज्यादा कोशिश करते हैं कि क्या होना चाहिए। क्या कहते हैं नॉर्मेटिव को, जरा हिंदी में चेक कीजिए तो। नॉर्मेटिव को कि क्या होना चाहिए, क्या है नहीं, क्या होना चाहिए। जैसे एक सिंपल सा बात बताइए, इस क्लास के अंदर में मान लीजिए मेरे पास 10 मैंगो हैं, ठीक है, 10 मैंगो, और क्लास में 10 बच्चे हैं। तो जब मैं आपसे पूछूँगा कि मैंगो को 10 बच्चे हैं और 10 आ, आ, क्लास में बच्चे हैं और 10 मैंगो हैं, तो कितना कितना मैंगो बांटा जाना चाहिए, तो आप क्या बोलेंगे? एक एक बांटा जाएँगे। तो क्या होना चाहिए, क्या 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 कहते हैं?
मानक का
नहीं, मानक व्यवहार तो नहीं होना चाहिए। और देखिए इतना याद रखिए, हम बताएँगे आपको नॉर्मेटिव कौन सा अप्रोच होता था, नो, जो होना चाहिए, उसका मतलब what should be done, what should be done.
जो होना चाहिए।
तो माने उनका जो अप्रोच होता था बहुत ही फिलोसॉफिकल होता था, क्या सही और क्या गलत है ये सवाल में वो ज्यादा कंसर्न होते थे, क्या होना चाहिए ये उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट था। और ये अप्रोच बहुत हद तक फिलोसॉफिकल था, यानी राइट एंड रॉन्ग का क्वेश्चन उनके लिए बहुत ही केंद्र में था। क्या था? सही और गलत। और दूसरा था फिलोसॉफिकल अप्रोच होता था। कौन सा अप्रोच होता था? फिलोसॉफिकल अप्रोच होता था, यानी दार्शनिक अप्रोच लेते थे और लीगल अप्रोच लेते थे और कॉन्स्टिट्यूशनल अप्रोच लेते थे। यानी जो Comparative Government का जो फेज था वो फेज 1914 तक रहा और उसके बाद में उसके ऊपर उसका डिक्लाइन शुरू हो गया, है ना।
और जो Comparative Government का जो फेज था, इस फेज में ज्यादातर विद्वान जो थे वो राज्य, राज्य की संस्थाएँ, उनके कानूनी ढांचे, उनके संविधान का अध्ययन करते थे। ये अप्रोच ज्यादा डिस्क्रिप्टिव होता था, ये अप्रोच जो जाता था नॉर्मेटिव होता था, यानी क्या गलत है क्या सही है, ये सवाल उनके केंद्र में थे। ये अप्रोच जो था वो कॉन्स्टिट्यूशनल था, ये अप्रोच फिलोसॉफिकल था, और ये अप्रोच जो था आपका ये सेकेंड वर्ल्ड वार से पहले, है ना, इसका बोलबाला था, सेकेंड वर्ल्ड वार से पहले तक बोलबाला था। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद 1945 के बाद में दुनिया में बदलाव आने शुरू हो गए। क्या बदलाव आए, मैं कुछ-कुछ आप लोगों को पीछे के लेक्चर में बता चुका हूं। बदलाव ये हुए कि 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ तो उसके बाद से दुनिया में बहुत सारे परिवर्तन आए। क्या हुआ कि बहुत जगह पे रू-, रूसी क्रांति के बाद, रूस की क्रांति के बाद कई जगह पे कम्युनिस्ट सरकारें आने लगी, कई जगह पर सोशलिस्ट सरकारें आने लगी, कई जगह पे बहुत सारे जो गुलाम मुल्क थे वो गुलाम मुल्क आजाद हुए और उनके देशों में अलग-अलग तरह की व्यवस्था आने लगी। कहीं पॉपुलर गवर्नमेंट आई, कहीं मिलिट्री गवर्नमेंट आई, कहीं मिक्स्ड इकोनॉमी की गवर्नमेंट आई, कहीं सोशलिस्ट आई। तो अमेरिका में बैठे हुए जो पॉलिटिकल साइंटिस्ट थे उन्होंने यही सोचा कि जो ट्रेडिशनल अप्रोच था, जिससे हम कंपैरेटिव पॉलिटिक्स पढ़ते थे, जिसमें ज्यादातर जो जोर था वो राज्य, उसकी संस्थाएँ, उसके लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल ढांचे पे था, ये अप्रोच अब नैरो हो चुका है। ये अप्रोच से अब काम नहीं चलेगा, हमें नए पद्धति को ईजाद करने की जरूरत होगी, हमें नए पद्धति को अपनाने की जरूरत है। इसलिए उन लोगों ने अब Comparative Government की जगह अब Comparative Politics की बात करनी शुरू की। किसकी बात शुरू की? Comparative Politics. तो एक बात हमेशा याद रखिएगा, सेकेंड वर्ल्ड वार से पहले जो पद्धति, जो अप्रोच इस्तेमाल होता था उसका नाम है Comparative Government, और सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद जो अप्रोच का इस्तेमाल हुआ उसका नाम है Comparative Politics. तो Comparative Politics क्यों आया? क्योंकि दुनिया बदलने लगी, दुनिया में बदलाव होने लगे। और पहले यह समझा जाता था कि यूरोप जो है, यूरोपियन देशों में जिस तरह से एक संवैधानिक सरकार बनी हुई है, जिस तरह से एक लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है, उसी तरह की सरकारें बाकी की दुनिया के देशों में भी बनेंगी। और जो कुछ यूरोप में हो रहा है, आगे न पीछे चल के तीसरी दुनिया में भी ऐसे ही सरकारें आएँगी जो अफ्रीका की सरकारें होंगी या एशिया की सरकारें होंगी या लैटिन अमेरिका की सरकारें होंगी। लेकिन हुआ क्या कि 1945 के बाद दुनिया में अलग अलग तरीके की सरकारें आने शुरू हो गई अलग अलग तरह के एक्सपीरियंस हुए अलग अलग तरीके की रिजीम्स आई। तो इसको अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने जब इसको देखा, जिसमें डेविड ईस्टन है, मैं पढ़ाऊँगा, जिसमें ऑलमंड है, जिसमें पॉवेल हैं, जब इन लोगों ने देखा तो इन लोगों ने कहा कि नहीं, अब हमें पुराने मेथड को, Comparative Government के मेथड को डिस्कार्ड करना पड़ेगा और हमें नया कंपैरेटिव पॉलिटिक्स को मेथड को लेना पड़ेगा। और एक कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का जो मेथड था वो 1945 यानी सेकेंड वर्ल्ड वार से लेके 1970 तक 1977 तक ये दुनिया में राज किया। और ये जो अप्रोच था ये ब्रॉडर था, यानी इसका जो स्कोप था वो ज्यादा चौड़ा था, इसका स्कोप ब्रॉडर था। और इसने क्या किया, बहुत हद तक अपना जो फोकस था वो स्टेट से बाहर रखा। कहाँ रखा फोकस अपना? स्टेट से बाहर। यहाँ फोकस जो था वो स्टेट पे था। और नए अप्रोच में क्या हुआ, इसका फोकस था स्टेट और उसके इंस्टीट्यूशन से बाहर जो कुछ पॉलिटिक्स में हो रहा है उसको ज्यादा उनको पढ़ना है, जैसे election, voting behaviour, interest group, इनके बारे में उन्होंने ज्यादा अध्ययन किया। यानी एक बात याद रखिए, पहले के अप्रोच में राज्य और उनकी संस्थाओं पे ज्यादा ध्यान दिया जाता था, बाद के अप्रोच में जो भी राजनीति राज्य से बाहर हो रही है उसके ऊपर ज्यादा वहां पे फोकस किया गया। और जो न्यू फेज था, जो नया कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का जो नया दौर आया, इसमें साइंटिफिक मेथड का इस्तेमाल किया गया, इसमें नेचुरल साइंस के जो मेथड हैं उसका इस्तेमाल किया गया। ये बहुत हद तक इंपेरिकल था, यानी इंपेरिकल का मतलब हुआ कि नॉर्मेटिव नहीं था। इंपेरिकल और नॉर्मेटिव दो अलग-अलग चीजें होती है। इंपेरिकल का मतलब होता है कि जो है आप उसी का वर्णन कर रहे हैं, क्या है, जो है आप उसी को डिस्क्राइब कर रहे हैं। और नॉर्मेटिव का मतलब हुआ कि नहीं, क्या सही है और क्या गलत है आप उसका वर्णन कर रहे हैं। तो जब कंपैरेटिव मेथड, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का जब आया आ, मतलब दौर, तो उसमें नॉर्मेटिव की जगह पे ये हो गया इंपेरिकल, क्या है क्या हो रहा है इसको कैप्चर करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो स्कॉलर्स थे उन्होंने कहा कि उनको को ऑब्जेक्टिव तरीके से स्टडी करना चाहिए, और वो लोग जो थे बिहेवियरल अप्रोच के प्रभाव में आए। हम अगले क्लास में बताएँगे कि बिहेवियरल अप्रोच क्या होता है। और वो लोग जो हैं आपको स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच से बहुत हद तक प्रभावित थे। यानी अगर आपको एक बार पूछा जाए बहुत ही आसान जबान में कि एक पेज में तुम लिख के दिखाओ कि Comparative Government और comparative politics अप्रोच क्या है, तो आप कहेंगे Comparative Government अप्रोच जो था वो Political Science में सेकेंड वर्ल्ड वार से पहले तक उसका बोलबाला था। Comparative Government मेथड जो था वो डिस्क्रिप्टिव था, वो नॉर्मेटिव था, वो लीगल था, वो फिलोसॉफिकल था और उसका अप्रोच नैरो था। और जो बाद में comparative politics का जो अप्रोच आया उसका रेंज वाइड था, ये इंपेरिकल था, ये साइंटिफिक था, ये ऑब्जेक्टिव था और ये बिहेवियरल अप्रोच के असर में था, बिहेवियरल अप्रोच से इन्फ्लुएंस में था। ये सोशोलॉजी के, साइकोलॉजी के बहुत सारे टूल्स का इस्तेमाल किया और इसने पॉलिटिक्स जो है उसका जो कार्य क्षेत्र था वो राज्य से बाहर हो रही पॉलिटिकल गतिविधियों पे ज़्यादा ध्यान दिया। इसने अपना बहुत फोकस जो है तीसरी दुनिया यानी डेवलपिंग कंट्रीज को समझने में ज़्यादा जोर दिया। इसने इलेक्टोरल बिहेवियर्स, इतने पॉलिटिकल प्रोसेसेस को समझने में ज़्यादा इसने वक्त लगाया। लेकिन 1970 में आते आते इस अप्रोच का भी क्रिटिसिज्म होना शुरू हुआ, क्योंकि ये अप्रोच चूंकि साइंटिफिक था, ये अप्रोच चूंकि ऑब्जेक्टिव था, तो बाद में बिहेवियरलिज्म का क्रिटिक करते हुए कहा गया कि नहीं, एक स्कॉलर कभी भी समाज में जो कुछ चल रहा है उससे इनडिफरेंट नहीं हो सकता है। स्कॉलर को भी अपनी राइटिंग में ऐसी बातें करनी चाहिए, ऐसी चीजें लिखनी चाहिए जो समाज की भलाई के लिए हो, जो समाज के क्राइसिस को सॉल्व करने में मदद करे। यानी बिहेवियरलिज्म का बाद में क्रिटिसिज्म भी हुआ, लेकिन इतना जान लीजिए कि 1950, 60 या 70 तक पूरी दुनिया में जो भी राजनीतिक सिद्धांत, जो भी राजनीतिक, अ, रिसर्च हुए, उसमें ये comparative politics का मेथड जो है उसका बहुत ही ज्यादा असर हुआ। याद रखिएगा कि comparative politics का जो मेथड था वो बिहेवियरल अप्रोच के इन्फ्लुएंस में था और स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच के अंदर में था, और ये अप्रोच ने पूरी दुनिया में पॉलिटिक्स को काफी असर किया। हमारे देश में भी बहुत सारी संस्थाएं खुली, बहुत सारे सेंटर खुले, बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट खोले, बहुत सारे यूनिवर्सिटियां, कॉलेजेस खुली, वहां के डिपार्टमेंट भी इसी comparative politics के मेथड से इन्फ्लुएंस होकर बनी थी। लेकिन 1970 के बाद जब पूरी दुनिया में एक तरह से आ, जो क्राइसिस हुए उसके बाद से ये स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म और बिहेवियरलिज्म और comparative politics का क्रिटिसिज्म होने लगा, और बाद में जो मेथड आए वो न्यू इंस्टीट्यूशनल मेथड आए, बाद में जो मेथड आए वो रैशनल मेथड आए, जिसकी चर्चा हम आगे के क्लास में करेंगे।
तो मुझे लगता है कि ये लेक्चर अगर कोई सवाल आ जाता है कि कंपैरेटिव पॉलिटिक्स क्या है, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की मजबूत पहलू क्या है, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की खामियां क्या है, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स कब शुरू हुआ, कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के क्या फेज थे, Comparative Government किसे कहते हैं, comparative politics किसे कहते हैं, Comparative Government जो है कंपैरेटिव पॉलिटिक्स से अलग कैसे होता है, क्या कंपैरेटिव एनालिसिस में नॉर्मेटिव अप्रोच होना चाहिए कि आपको इंपेरिकल होना चाहिए, क्या कंपैरेटिव पॉलिटिक्स जो है वो राज्य का अध्ययन करे या राज्य से बाहर की चीज़ों का अध्ययन करे, इस तरह के तमाम चीज़ों के अगर इस तरह के सवाल आएंगे तो आप उसको समझ सकते हैं, लिख सकते हैं। एक और बात आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, कोई भी टीचर आपको सब कुछ नहीं पढ़ा सकता है। हमने आपको कुछ बातें अपने अनुभव से शेयर करने की कोशिश की, आप भी कुछ किताब देखिए, कुछ इंटरनेट पे जाइए, कुछ मटेरियल पढ़िए और जो रीडिंग्स मैं आप लोगों को देता हूं उसको एक बार पढ़ने की कोशिश कीजिए।